कोरोना संकट के बीच हर गरीब जरूरतमंदों के लिए आगे आ रहा है और ऐसे में गोरखपुर जिलों में जिला प्रशासन भी कम्युनिटी किचन से गरीबों तक खाने का सामान पहुँचाने का काम कर रहा है। साथ ही बच्चों के लिए दूध बिस्किट भी दिया जा रहा है। यही नहीं, ट्रेन से जा रहे प्रवासी मजदूरों तक भी ट्रेनों में खाने के पैकेट भेजे जा रहे हैं। वहीं अधिकारियों का यह कहना है कि जनता सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करती रहे, जिला प्रशासन लोगों की सेवा के लिए तत्पर है।
जिस तरह से गोरखपुर जिले में कोरोना के मरीज बढ़ रहे हैं, उसी तरह जिला प्रशासन भी अपनी मुस्तैदी दिखाने में लगा हुआ है। आपको बता दें कि गरीब असहायों के लिए कम्युनिटी किचन बना हुआ है। यहाँ से भोजन और राशन उन लोगों को दिया जा रहा है जो लोग असहाय हैं, गरीब हैं, जो इस समय भूखे रह रहे हैं। साथ ही साथ जिला प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैदी अपनी दिखा रहा है कि इस जिले में कोई भूखा न सोए। आप देख सकते हैं हमारे साथ एसडीएम अभिनव जी हैं, इनका क्या कहना आइए इन्हीं से जानते हैं। सर, किस तरह से लोगों की मदद कर रहे हैं, क्योंकि जिला बड़ा है और चूंकि यहाँ पर मरीजों की संख्या बढ़ रही है।
देखिए, जो समस्या पहले हमारे पास थी वो राशन की ज़्यादा थी, जब बाहरी मजदूर यहाँ पे फंसे हुए थे। तो अब जबकि बाहरी मजदूर ज़्यादा से ज़्यादा अपने ज़िलों में, अपने राज्यों में जा चुके हैं, तो राशन की उतनी समस्या नहीं रही है अब। अब ज़्यादा समस्या वो है जो रेलवे स्टेशन पे लोग, बस अड्डे पे करीब बीसों हज़ार लोग प्रतिदिन आ रहे हैं, वो भूखे प्यासे कहीं से चले आ रहे हैं या पैदल कुछ लोग जो गलती से चले पहुँच जा रहे हैं यहाँ तक, या किसी अन्य साधन से पहुँच जा रहे हैं, तो उनको खिलाना पिलाना इस समय ज़्यादा बड़ी प्राथमिकता हमारे लिए है। और उसके लिए हम करीब पंद्रह से बीस हज़ार प्रतिदिन लोगों का व्यवस्था करके यहाँ से खाने पानी दोनों की और बच्चों के लिए बिस्किट वगैरह भी वो हम, हमारी टीम लगी हुई है, वो चौबीस घंटे वहाँ पे सुनिश्चित करते हैं।
अभी आपने देखा कि जो कम्युनिटी कम्युनिटी किचन के प्रभारी हैं, उनका कहना है कि छोटे-छोटे मासूम बच्चों का भी ख्याल हम रख रहे हैं और आगे भी रखेंगे। साथ ही साथ इनका ये भी मानना है कि कम से कम 4000 से 5000 लोगों को प्रतिदिन पैकेट का राशन जो राहगीर हैं उनको दिया जा रहा है। हरेंद्र दुबे, R9, गोरखपुर, उत्तर प्रदेश।